करो प्रभु प्यारो, दो घड़ी मन प्रभु में लगा लो। श्वास की हर लड़ी कीमती है, व्यर्थ जाने से इनको बचा लो। श्वास की हर लड़ी कीमती है, व्यर्थ जाने से इनको बचा लो।
प्रभु चिंतन करो प्रभु प्यारो, दो घड़ी मन प्रभु में लगा लो।
प्रभु चिंतन करो प्रभु प्यारो। हर तरफ से बुद्धि हटा कर देखो परमात्मा में लगा कर, मन खुशियों से भर जाएगा। आचरण में जरा देखो ला कर, ज्ञान मंथन करो दुलारो, ज्ञान का दीप फिर से जला लो।
प्रभु चिंतन करो प्रभु प्यारो, दो घड़ी मन प्रभु में।
ओम शांति, ओम शांति, सभी को ओम शांति, ओम शांति। आज बाबा कह रहे मीठे बच्चे, तुम्हें संपूर्ण पावन बनना है। संपूर्ण पावन बनना है तो संपूर्ण पावन बनने के लिए तन और मन दोनों की पवित्रता चाहिए। इसीलिए कभी किसी को दुख भी नहीं दो, कर्मेंद्रियों से कोई भी विकर्म नहीं करो। बाबा का बनने के बाद कुछ सहन भी करना पड़े, लेकिन हमें कर्मेंद्रियों से कोई भी विकर्म नहीं करना है। सदा बाप के फरमान पर चलते रहो। बाबा का फरमान सदा क्या रहता है? सहन भी करो लेकिन किसी को दुख नहीं दो। मूर्ति बनने के लिए सहन करना पड़ता है। अगर आप सहन नहीं करेंगे तो कहाँ लग जाएंगे? मंदिर की सीढ़ियों में। मार्बल का कहानी है ना, दो मार्बल पत्थर था, ये दोनों को मूर्तिकार मूर्ति बना रहा था, एक मूर्ति टूट गया, उसको सीढ़ियों में लगा दिया गया, और एक मूर्ति सहन कर लिया तो वो मूर्ति बहुत परफेक्ट बन गया, उसको स्थापना कर दिया गया। लोग आते थे सीढ़ियों में चढ़कर और उस मूर्ति की पूजा करते थे। तब वो रोता है कि हम क्यों टूट गए। तो आज भी वही चीज़ है, हम बच्चों को चैतन्य मूर्ति बनाया जा रहा है तो हम लोग पूज्य बनाया जा रहा है, तो हम लोगों को भी बाबा कहता है कि सहन तो करना ही पड़ेगा, और सहन करके हम लोगों को क्या बनना पड़ेगा? पूज्य बन जाना पड़ेगा।
तो जन्म जन्मांतर के लिए हमारा स्थिति ऊँचा होने के लिए बाबा कहता है कर्मेंद्रियों से कोई विक्रम नहीं करो, सदा बाप के फरमान पर चलते रहो। प्रश्न है, पत्थर से पारस बनने की युक्ति क्या है? कौन सी बीमारी इसमें विघ्न रूप बनती है? उत्तर, पत्थर से पारस, पत्थर होता है बुद्धि को भी कहा जाता है कि बुद्धि इसका पत्थर जैसा है। रहम दिल भी, जैसे कि कोई रहम दिल होता है तो उसको, उसके लिए नहीं यूज़ करते कि ये पत्थर बुद्धि है, लेकिन जो कड़ा स्वभाव का होता है तो बोलते हैं कि इसका बुद्धि पत्थर जैसा है, कुछ इसमें पि-, पिघलता ही नहीं है, कितना भी कुछ कर लो ये पिघलता ही नहीं है। तो पत्थर से पारस बनने के लिए पूरा नारायणी नशा चाहिए, नारायणी देवी देवताई संस्कार चाहिए कि हमें देवी देवता बनना है, देने का संस्कार मेरे अंदर होना चाहिए। देह अभिमान टूटा हुआ हो, कोई देह अभिमान नहीं होना चाहिए। यह देह अभिमान ही कड़े से कड़ी बीमारी है। देह अभिमान के कारण ही ना मान शान हानि लगता है कि कोई मेरा मान हानि कर दिया, बोल दिया कुछ, अरे बोल दिया बोल दिया, उसका संस्कार है बोलने का। वो अपना दुकान खोलकर बैठा हुआ है, उसका दुकान ही है निंदा करना, गुस्सा दिलाना सबको, वो उसका दुकान खोलने का है, इस सूक्ष्म दुकान है। और हम लोगों का दुकान क्या है? सुख, शांति, आनंद, प्रेम, पवित्रता, ज्ञान और शक्ति का। तो हमें अपना दुकान देखना है ना कि दूसरों का दुकान देखना है। तो बाबा कहता है ये कड़ी बीमारी, जब तक देही अभिमानी नहीं तब तक पारस बुद्धि नहीं बन पाओगे। और बाबा तो पारस बनाएगा ही बनाएगा। तो इसीलिए बाबा कहता है कि देही अभिमानी बनो, अपने मन से बनो, बाबा का श्रीमत के अनुसार। पारस बनने वाले ही बाप के मददगार बन सकते हैं। अगर जो खुद ही उलझे हुए हैं वो मददगार कैसे बनेंगे? तो इसीलिए बाबा कहता है कि पहले पारस बुद्धि बनो, देही अभिमानी बनो, तभी दूसरों की मदद कर सकते हो, बाबा की मदद कर सकते हो। दूसरा, सेवा भी तुम्हारी बुद्धि को सोने जैसा बना देती है, सेवा भी बना देती है सोने जैसा। जैसे कि हम किसी को ज्ञान देते हैं कि आपको शांत में रहना है, तो अंदर में तुरंत जवाब देता है तुम शांत रहती हो, आता है ना जवाब। तो इससे क्या होता है, सेवा से क्या होता है, अपने आप में ग्लानि फील होता है कि हम तो कुछ किए नहीं, हम दूसरों को इतना बता रहे हैं। तो इसीलिए बाबा कहता है सेवा करने से तुम्हारी बुद्धि रिफाइंड बन जाती, सोने जैसी बन जाती है। इसके लिए पढ़ाई पर पूरा टेंशन देना है, पूरा बाबा डेली पढ़ाई के द्वारा ना सब कुछ बताते रहता है, लेकिन हम हैं जो छोड़ देते हैं, हम ज्ञान को किनारा मतलब सुन रहे हैं लेकिन पता नहीं कैसे समझ नहीं पाते हैं, और नहीं समझने के कारण देह अभिमान में आ जाती है। तो पूरा टेंशन देना। ओम शांति। रूहानी बच्चों के प्रति रूहानी बाप समझानी देते हैं कि बच्चे अपने को संगम युगी समझो, सतयुगी नहीं समझेंगे। अभी सतयुगी नहीं है तो सतयुग में सदा सुख रहेगा। तो बाबा कहता अभी सतयुग तुम्हारे लिए नहीं है, तुम्हारे लिए संगम युग है। थोड़ा सा माया का बने तो आ जाएगा विघ्न, अब बाबा के बने सब कुछ ठीक होने लगता है।
तो तुम ब्राह्मण ही अपने को संगम युगी समझोगे, सतयुगी नहीं, संगम युगी समझेंगे और सभी अपने को कलयुगी समझेंगे। अभी कोई भी बोलेगा हम कलयुग में, तो हमारे मन में आवाज आता है नहीं, हम तो संगम युग में हैं, हम तो बाबा से मिलन मना रहे हैं। तो बहुत फर्क है ना संगम युग और कलयुग। कलयुग होता है भटकना और संगम युग होता है जमा करना, कमाई करना। तो सतयुग और कलयुग, स्वर्गवासी और नरकवासी। तुम तो न स्वर्गवासी हो न नरकवासी हो, अभी तो पुरुषोत्तम युग है ना, हम पुरुषोत्तम बन रहे हैं। तुम हो पुरुषोत्तम संगम वासी। तो इस संगम युग को तुम ब्राह्मण ही जानते हो और कोई नहीं जानता, बहुत कम ही लोग जानते हैं ये संगम युग होता है। तैंतीस करोड़ आत्माएं जानेंगे, बाकी लोग नहीं जानेंगे ये संगम युग आया है। दिखाते हैं ना कि कृष्ण कुछ देर के लिए समय को रोक दिया था विनाश महाभारत युद्ध होने से पहले, तो वही समय है अभी, कुछ समय रोक दिया गया। और हर कल्प में बोलते रहे चार साल क्यों निकला, चार साल में एक साल लीप ईयर होता है, एक दिन बढ़ जाता है। उसी तरह सब पूरे कल्प में चार युग होता है, उसमें एक युग बढ़ जाता है। तो तुम भल जानते भी हो, परंतु फिर भी तो तुम भूल जाते हो। बाहर वाले तो नहीं जानते, लेकिन बाबा के बच्चे भी तो भूल जाते कि हम संगम पर चल रहे हैं, मेरा कल्याण निश्चित है, फिर हम क्यों मूंझ जाते हैं। तो अब मनुष्यों को कैसे समझाएं, वे तो रावण की जंजीरों में फंसे हुए हैं, राम राज्य तो है नहीं। अब राम राज्य तो नहीं, इतना बड़ा मंदिर बन रहा है राम जी का, तो ये भी दिखाया जा रहा है कि देखो एक मूर्ति के लिए कितना विशाल आयोजन किया जा रहा है, एक मूर्ति के लिए। और हम सब चैतन्य राम बन रहे हैं। और राम कैसे बनेंगे? जब उल्टा शब्द कर दे, मरा, जब देवभान से मरेंगे तो राम बनेंगे। तो जब चैतन्य राम बनेंगे तो सोचिए भगवान कितना बड़ा मंदिर बनाएगा, कितना अच्छा स्वर्ग बनाएगा। जो मनुष्य इतना सुंदर मंदिर बना सकता है राम का, तो भगवान क्या नहीं कर सकता है। तो नशा चढ़ता है ना, अभी जो हो रहा पूरे भारत में देखकर भी बहुत नशा चढ़ता है कि हमारी मूर्तियों की पूजा हो रही है, कल को हम बनने वाले हैं। तो राम राज्य नहीं अभी, अभी तो है ही कलयुग, रावण राज्य। तो रावण को जलाते रहते, इसमें सिद्ध है कि रावण राज्य है। राम राज्य क्या है और रावण राज्य क्या है ये भी तुम समझते हो। जब हमारे विचार शुद्ध पवित्र हो जाते हैं, सबके लिए अपनापन वसुधैव कुटुंबकम हो जाता है हमारे विचारों में, तो कहेंगे राम राज्य आ गया, पवित्रता सुख शांति सब भरपूर होगा। लेकिन तुम समझते हो नंबरवार, सारे बच्चे ऐसे नहीं समझते। अगर सारे बच्चे समझ लें ना तो हमेशा खुश रहें, हमेशा वाह मेरा क्या स्थिति बनने जा रहा है। तो बाप आते संगम युग पर, तो भेंट भी अभी की जाती है सतयुग की और कलयुग की। संगम युग पर दोनों चीज दिखाता है बाबा, देखो सतयुग में क्या होगा और कलयुग में क्या है। देखो तुम्ही कितना भी मंदिर बन जाए लेकिन भावना सबका जुड़ा हुआ है, लेकिन क्या उतना खर्च करने से किसी के जीवन का कल्याण हो सकता है?
किसी के जीवन का कल्याण नहीं। यहाँ पर बाबा हम सबका जीवन बना रहे हैं विचारों को बदलकर। तो कलयुग में रहने वालों को नरकवासी ही कहेंगे और सतयुग में रहने वालों को स्वर्गवासी कहेंगे। स्वर्गवासी को पावन, नरकवासी को पतित कहा जाता। अभी सभी पतित हो गए हैं। तुम्हारी तो बात ही निराली है। तो तुम इस पुरुषोत्तम संगम युग को जानते हो, तुम हो, तुम समझते हो कि हम अभी ब्राह्मण हैं। वर्णों वाला चित्र भी बहुत अच्छा है, इस पर भी तुम समझा सकते हो। कॉन्ट्रास्ट बताना चाहिए, जो मनुष्य अपने को नरकवासी पतित कंगाल समझे। बाबा अंतर बताने बोलता है कि सतयुग में और कलयुग में क्या अंतर है बताओ। कौन है रावण राज्य, कहाँ है रावण राज्य और कहाँ है राम राज्य, इसका बताओ, अंतर बताओ। लिखना चाहिए। अब ये पुरानी कलयुगी दुनिया है, सतयुग स्वर्ग नई दुनिया है। तुम नरकवासी हो या स्वर्गवासी? अभी क्या है? न नरकवासी है न स्वर्गवासी हैं। तुम देवता है हो या असुर हो? न देवता है न असुर है। तो बोलते हैं ना कि ना अंदर मारेंगे ना बाहर मारेंगे <laughs> ना ऊपर ना नीचे मारेंगे। तो हम लोग वही चीज अभी उसी समय है चल रहा है। तो ऐसे तो कोई नहीं कहेंगे ना कि हम स्वर्गवासी अभी हैं। कई ऐसे समझते हैं कि हम तो अब स्वर्ग में बैठ गए, चाहे लौकिक में हो चाहे अलौकिक में हो। ब्राह्मणों में भी बहुत कोई अब समझ रहे हैं कि हम तो देवी देवता बन गए, हम तो पूज्य स्वरूप मेरा तैयार हो गया। और दुनिया में भी जो बहुत करोड़पति बोलते हैं हम तो स्वर्गवासी बन गए हैं, ठाठ से रह रहे हैं। अरे ये तो नर्क है ना, सतयुग कहाँ है, कहाँ नाम क्यों पड़ गया कलयुग? तो ये सतयुग है कहाँ, सत्य कहाँ है जो तुम सुखी रहोगे? तो यह रावण राज्य है, यह तो रावण को जलाते हैं यहाँ पर। उन्हों के पास भी कितने जवाब होते हैं, लेकिन उन्हों के पास कितने जवाब होते हैं कि आपको भगवान मिला, क्या मिल गया। उन लोग भी बहुत तरह का डिबेट करने लग जाता है। सर्व सर्वव्यापी पर भी कितना डिबेट करते हैं। तुम बच्चे तो एकदम क्लियर पूछते हो। अब नई दुनिया है या पुरानी दुनिया है बताओ, सभी सुखी हैं कि सभी दुखी हैं? हम लोगों को अंतर समझाते हुए बहुत स्थिरता से सबको समझाना है। तो ऐसा क्लियर कॉन्ट्रास्ट बताना है, इसमें बहुत अच्छा ब्रेन चाहिए, दिमाग अच्छा चाहिए बताने के लिए भी। देखिए दिल यूज होता है हर जगह, लेकिन दिमाग को भी यूज करना है। तो बाबा के प्रति दिल और दुनिया वालों के लिए दिमाग, दोनों को साथ साथ लेके चलना, दिल और दिमाग दोनों, मन बुद्धि दोनों। ऐसा युक्ति से लिखना चाहिए जो मनुष्य अपने से पूछे कि मैं नर्कवासी हूँ या स्वर्गवासी हूँ। अभी भी आप स्वर्ग में हैं, बोलते हैं हम स्वर्ग में हैं, और अभी अभी ऐसा कोई परिस्थिति आता है कि लगता है कुछ भी नहीं है मेरे पास, तो ये नर्क हुआ ना।
तो यह पुरानी दुनिया है या नई दुनिया है? वह यह राम राज्य है या रावण राज्य है? हम पुरानी कलयुगी दुनिया के रहवासी हैं या नई दुनिया के रहवासी हैं? हिंदी में लिखकर फिर अंग्रेजी गुजराती में ट्रांसलेट करो तो मनुष्य अपने आप से पूछेंगे कि हम कहाँ के रहवासी। जो जिस भाषा में जानना चाहता है, जो जानता है जिस भाषा को, उसी भाषा में ट्रांसलेट करके उनसे पूछना चाहिए। कोई शरीर छोड़ते हैं तो कहते हैं स्वर्ग पधारा, लेकिन अभी बताओ स्वर्ग है कहाँ, है कहाँ स्वर्ग? तो अभी तो कलयुग है, नाम पड़ा है कलयुग। जब पुनर्जन्म भी यहाँ लेंगे ना, जब नाम है कलयुग और यहाँ तुम मरते हो तो जन्म कहाँ ले लोगे? ऊपर लोगे कि नीचे लोगे? तो बाबा कहता है स्वर्ग को सतयुग कहा जाता है, वहां अभी कैसे जाओगे? यह सब विचार सागर मंथन करने की बात है। स्वर्ग होता है सतयुग में, तो कलयुग जब तक खत्म नहीं होगा तो सतयुग आएगा कैसे? तो ऐसे क्लियर कॉन्ट्रास्ट हो, उसमें लिख दो भगवानुवाच। हर एक अपने से पूछो कि मैं सतयुगी राम राज्य निवासी हूँ या कलयुगी रावण राज्य का निवासी हूँ। जब तक मंदिरों में पूजा हो रही तो चैतन्य की पूजा कैसे होगी? चैतन्य अभी तैयार हो रहे हैं, उसका प्रतीकात्मक दिखाया जा रहा है कि मंदिरों में आपकी ही मूर्तियों की पूजा हो रही है। तो तुम ब्राह्मण हो अभी संगमवासी, तुमको अभी कोई नहीं जानता, क्योंकि अभी तुम पुरुषार्थी हो। गुप्त दिखाते हैं ना, गुप्त पुरुषार्थ करते हैं। तो तुम हो सबसे न्यारे, ना कलयुगी ना सतयुगी, हम सब न्यारे हैं। तुम सतयुगी कलयुगी को यथार्थ रीति जानते हो कि सतयुग क्या होगा और कलयुग क्या होगा। तुम ही पूछ सकते हो कि तुम विकारी भ्रष्टाचारी हो या निर्विकारी श्रेष्ठाचारी हो। कोई भी नहीं कहता है कि हम श्रेष्ठाचारी। अरे कलयुग में क्या श्रेष्ठाचारी, सब भ्रष्ट है तो हम कहाँ रहेंगे? और उसके बाद बोलते हैं हम स्वर्ग में चले जाएंगे। लोग मरने के बाद बोलेगा स्वर्ग में चला गया तो स्वर्ग ऐसे ही मिल गया, जब आप भ्रष्ट हैं तो। तो यह तुम्हारा किताब भी बन सकता है। बाबा कहता है यह तुम्हारा किताब भी बन सकता है। अगर आप ब्राह्मण बने और दिन भर में कभी ना कभी आप देहभान में आ रहे हैं, किसी के प्रति गलत सोच ले रहे हैं, तो ये क्या है? देहभान नहीं तो क्या है? गलत क्यों सोचना? अरे आत्मा पार्ट बजा रही है, हर तरह की आत्मा ना। पिक्चर में केवल अच्छा रोल तो नहीं होता है, पिक्चर में सब तरह का रोल होता है ना। कोई हंसाने वाला भी होता है, कोई रुलाने वाला होता है, कोई लड़ाई करता है, कोई एक दूसरे को निंदा करता है, हर तरह के बच्चे होते हैं, उसमें हीरो हीरोइन होता है। तो हम इसमें क्यों फंसे कि पिक्चर में ऐसा रोल क्यों लिया लिया वो उसका रोल उसका मर्जी। तो नई नई बातें निकालनी पड़े जिससे मनुष्य ये समझे कि ईश्वर सर्वव्यापी नहीं है। सर्वव्यापी का सबसे बड़ा अच्छा कारण है कि बाबा समझाने बोलता है सूर्य से भी, कि सूर्य एक जगह रहता वो तो किसी का परिक्रमा नहीं लगाता है ना।
सूर्य एक जगह है, उसकी किरणें पूरे पृथ्वी लोक पर पड़ती है, सभी लोग, सभी पर पड़ता है, चाँद सितारों पर भी उसका किरण पड़ता है। लेकिन सब ऐसा तो नहीं ना कि चाँद पर अलग सूर्य आ जाता है और धरती पर अलग सूर्य, एक ही जगह रहकर वो सबको रोशनी देता है। उसी तरह परमात्मा एक जगह, लेकिन उसकी रोशनी हम सबको मिलती है, शक्तियां हम लोगों को मिलती है। तो तुम्हारा ये लिखत देह देख आप ही अंदर से पूछेंगे, ये बात तो सही बोल रहे हैं, अंदर में चलाएंगे इसको। आयरन एज तो सब कहेंगे, सतयुगी डीटी राज्य को इनको कह ना सके। बाबा कहता सतयुगी डीटी देवी देवताओं का राज्य तो यहाँ नहीं कहेंगे कलयुग को। या हेल है या हेवन, ये तो अब समझ में आ जाएगा ना कि हेल है या स्वर्ग है कि नर्क है। ऐसी फर्स्ट क्लास लिखत लिखो कि मनुष्य अपनों को समझ जाए कि हम बरोबर नर्क नर्कवासी पतित हैं। क्लियर लिखना है सबके सामने, कोई डर भय चिंता नहीं करना है कि लोग क्या कहेंगे। जब हम क्लियर बताएंगे तो कोई किसी का ताकत नहीं है कि सवाल जवाब करेगा। तो हमारे अंदर दैवी गुण तो है नहीं जो हम बोल दें कि हम सतयुग में हैं, सतयुग में तो देवी देवताओं का राज्य होगा, तो कलयुग में सतयुग कोई हो ना सके, कलयुग में कोई भी सतयुगी नहीं है। ऐसे विचार सागर मंथन करके लिखना चाहिए, जो ओटे सो अर्जुन। गीता में अर्जुन का नाम दिया गया ना, क्यों? कि अर्जुन ही ज्ञान को पूरी तरह से समझ कर धारण करते। अभिमन्यु का आधा अधूरा ज्ञान है, अभी अभी मान प्राप्त कर लिया, वो अभिमान प्राप्त कर लिया, इसलिए अभिमन्यु का नाश हुआ। हमें पूरा ज्ञान, ज्ञान तो इतना ज्यादा है ना कि अंतिम क्षण तक भी ज्ञान खत्म नहीं होगा, पूरा ज्ञान तो कोई नहीं ले सकता है। तो बाबा कहते हैं जो गीता है ना, उसमें वो आटे में लून यानी नमक के बराबर है। लून और पानी में कितना फर्क होता है ना, वह मीठा वह खारा होता है। श्री कृष्ण भगवानुवाच लिख कर गीता ही खारी कर दी है। जो झूठ लिख दिए कि शिव बाबा के जगह में कृष्ण का नाम डाल देने से गीता को क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, खारा बना दिया गया है। मनुष्य कितना दलदल में अभी फंसे पड़ती हैं, फंस पड़ती हैं। विचारों को ज्ञान के राज का भी पता नहीं, विचारों को ज्ञान के राज का पता ही नहीं कि क्या है सही क्या गलत है। ज्ञान भगवान तो तुमको ही सुनाते हैं, ये भी भाग्य है ना हम लोगों का कि भगवान ज्ञान हम लोगों को सुना रहा है। कितना नशे से सुनना चाहिए, आत्मिक स्थिति में सुनना चाहिए। तो ये किसी को भी पता नहीं कि हम कौन सा ज्ञान किसके द्वारा सुन रहे हैं। नॉलेज तो बहुत सहज है, परंतु भगवान पढ़ाते ये भूल जाते हैं बच्चे भी, बाबा के बच्चे भूल जाते हैं और देहधारियों के पीछे लटक जाते हैं। अरे इसका स्वभाव ऐसा है, हम इसके साथ नहीं चल सकते हैं। तो हम चले थे किसके साथ, किसका हाथ पकड़े थे? भगवान का हाथ पकड़े थे, देहधारियों का तो नहीं पकड़े थे। तो हम छोड़ क्यों दें बाबा को?
टीचर को ही भूल जाते हैं, बाबा को भूल जाते नहीं तो स्टूडेंट कभी टीचर को भूलते नहीं। घड़ी घड़ी कहते बाबा हम आपको भूल जाते हैं। अच्छा लगता है क्या बोलना कि बाबा को भूल जाते हैं? बाबा कहते माया भी कम नहीं है ना, भुला ही देती है। तुम देह अभिमानी बन पड़ते हो, बहुत विक्रम फिर बन जाता है, क्योंकि बाबा से सौ गुना आप लेने गए आए हैं, पद्मा गुना लेने आए हैं, और एक गलत काम अगर करते हैं, एक किसी के प्रति भी एक गलत बात बोलते हैं तो आपके ऊपर पद्मा गुना हिसाब चढ़ जाता है, क्योंकि आपको ज्ञान नहीं है कि वो गलत कर रहा है कि सही कर रहा है। ये कल्याणकारी युग है, यहाँ भगवान के हम बच्चे, हमारे साथ कोई भी गलत नहीं कर सकता है, कोई भी गलत नहीं कर सकता है। ये तो हमारे अंदर की कमी कमजोरी होती है जो गलत लगता है कि सामने वाला गलत है, गलत होता नहीं है। तो ऐसा कोई खाली दिन नहीं जो विक्रम नहीं होते हैं लोगों से, बच्चों से, बाबा के बच्चों से, ऐसा कोई दिन है? कुछ ना कुछ तो झूठ, सच, अभिमान, लोभ, अहंकार सब आ जाता है दिन भर। तो एक मुख्य विक्रम यह करते हो जो बाप के फरमान को ही भूल जाते हो। बाप का श्रीमत क्या है? स्व परिवर्तन, स्व विश्व परिवर्तन। हम दिन भर दूसरों के अनुसार चलते हैं, दूसरों को देखते हैं। तो बाप फरमान करते पहले मन मना भाव, मन को परमात्मा में लगाओ, मन को सही रास्ते में लगा दो। उसके बाद अपने को आत्मा समझो। ये बाप का फरमान है ना, आत्मा समझेंगे, आत्मा हीरा है, चमकता हुआ हीरा, उसमें है ही नहीं गंदगी। देहभान है तो गंदगी। इसलिए तीन चीज दिखाते हैं शरीर में भी, एक आत्मा दिखाते हैं जो निराकार धाम की रहने वाली है, दूसरा शरीर प्रकाश का शरीर दिखाते हैं जो सूक्ष्म तन का निशानी है, और ये शरीर है जो स्थूल तन का निशानी है। निराकार जहाँ दुनिया है वहाँ केवल अमृत बेला, वहाँ दिन भी नहीं रात भी नहीं, वो अमृत बेला है। उसके बाद सूक्ष्म तन जहाँ केवल दिन होता है, रात होता ही नहीं। और ये जो स्थूल शरीर जहाँ पर है, यहाँ धरती पर दिन और रात दोनों होता है। तो शरीर भान में अगर रहेंगे तो दुख सुख सब चीज महसूस होगा, निंदा स्तुति महसूस होगा, सर्दी गर्मी महसूस होगा। लेकिन आप जैसे जैसे स्टेज ऊपर करते जाएंगे, फरिश्ता सो फिर निराकार आत्मा, आपको कुछ नहीं फीलिंग होगा। तो यह फरमान मानते नहीं बच्चे तो विक्रम ही होगा ना। अब बाबा क्या करे, बाबा तो डेली बताता है। बहुत पाप हो जाते हैं बच्चों से। बाप का फरमान तो बहुत सहज है, लेकिन है बहुत कड़ा, है बहुत सहज। अगर आत्मा समझ ली तो कोई विक्रम ही नहीं बनेगा, लेकिन कड़ा भी है क्योंकि आदत पड़ा हुआ ना तिरसठ जन्म से देवभान में रहने का, तो कितना भी माथा मारे फिर भी भूल जाएंगे, क्योंकि आधा कल्प का देवभान है ना, देह अभिमान आधा कल्प है, इसलिए भूल जाते हैं। पांच मिनट भी यथार्थ रीति याद में बैठ नहीं सकते हैं, कुछ ना कुछ इधर उधर का बातें मन में आता रहता उसने ऐसा किया, उसने ऐसा बोल दिया, वो भी तो ऐसा कर रहा है। आ, अगर सारा दिन याद में रहो तो फिर कर्मातीत बन जाओगे। कर्मों का प्रभाव आप पर नहीं पड़ने लगेगा तो आप कर्मातीत हो जाएँगे, ना अच्छे का प्रभाव ना बुरे का प्रभाव, अवस्था अच्छी हो जाएगी। बाप ने समझाया इसी में तो मेहनत लगती है। तुम वह जिस्मानी पढ़ाई तो अच्छी रीति पढ़ते हो, जिस्मानी पढ़ाई तो बहुत अच्छे रीति से पढ़ती है। हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ने की कितनी प्रैक्टिस हो गई है। हिस्ट्री ज्योग्राफी, वो राजा क्या क्या किया, वो राजा क्या किया, सारा कुछ पढ़ लेते हैं, ज्योग्राफी पढ़ लेते हैं, परंतु याद की यात्रा का बिल्कुल ही अभ्यास नहीं है। अपनी को आत्मा समझकर बाप को याद करना, ये नई बात हो गई कि हम आत्मा समझकर बाप को याद करें, ये नई बात है ना। देवभान में तो बहुत याद कर रहे हैं लोग, लेकिन आत्मा समझकर याद नहीं कर पा रहे। और आत्मा समझकर जिस दिन याद करेंगे उस दिन देवभान अपने आप स्वतः ही खत्म होता चला जाएगा और आपको महसूस होगा कितना अच्छा लग रहा है ये जीवन, कितना अच्छा लग रहा है। तो विवेक कहता है ऐसे बाप को अच्छी रीति याद करना चाहिए। थोड़ा टाइम निकालो, रोटी टुक्कड़ खाते हैं वह भी बाबा की याद में खाओ, किसी से बातचीत नहीं। एक अरे कुछ समय तो निकालो बाबा से एकदम शांति से रहने का दिन में, क्योंकि दिन में तो अथा काम होते हैं, तो कम से कम खाना पानी के समय तो शांत रहकर बाबा को याद करो। जितना याद में रहोगे उतना तुम पावन बनोगे। हम लोग खाना खाते खाते कितना बात करते हैं, आज भी करते हैं कि सुधरा है पहले से,
हम्म, पहले से सुधर।
पहले से सुधार हुआ है। तो ऐसे बहुत बच्चे जिनके पास इतने पैसे जो ब्याज भी मिलता रहे, बाप को याद करते रोटी टुक्कड़ खाते रहे, बस बाबा को याद करो, अच्छे से खाओ पियो। परंतु माया याद रख करने नहीं देती। कल्प पहले जितने जिसने जितना पुरुषार्थ किया है उतना ही करेंगे। अब ये भी है जिसने जितना किया है उतना ही करेंगे। बाबा तो सबको एक रीति समझा रहा, बाबा का तो दोष नहीं है, बाबा तो डेली मुरली चला रहा है। दोष तो हमारा है कि जाते हैं देवभान में फंस जाते, ये बेटा ये बेटी हो गया खत्म, सब आत्मा है, मैं सेवाधारी बनकर जा रहा हूँ। तो टाइम लगता है, लेकिन इसमें आत्मा समझने में ब्रह्मा बाबा भी प्रैक्टिस किया। हम कितना प्रैक्टिस करते हैं, ये आत्मा है, खाना देने जा रहे हैं बाबा, ये आपका बच्चा है, खाना देने जा रहे हैं। तो इस ढंग से बाबा आपका बच्चा है, ये बात हम उससे बात करने जा रहे हैं। तो कोई जल्दी दौड़ी लगाकर पहुँच जाए ये हो ना सके, टाइम तो लगता है आत्मिक स्थिति में आने में। इसमें दो बाप है, इसमें तो दो बाप है, बेहद के बाप को अपना शरीर है नहीं, वह इनमें प्रवेश करके बात करते। दो बाप है ना यहाँ, प्रजापिता और ब्रह्मा बाबा, शिव बाबा। तो बाबा इसमें प्रवेश करते क्योंकि शिव बाबा का अपना शरीर नहीं है, तो दो पिता हो गए। तो बाप की श्रीमत पर चलना चाहिए। बाप बच्चों को यह श्रीमत देते हैं कि देह सहित सब धर्म को छोड़कर अपने को आत्मा समझो। देह का धर्म क्या है? देह का धर्म क्या है? कौन सा धर्म छोड़ने की बात हो रही है?
माता पिता भाई बहन ये जो।
दे
देह का धर्म। देखिए, जिस समय कृष्ण अर्जुन को ज्ञान दे रहे थे, उस समय कोई कौन सा धर्म था? मुसलमान था क्या वहाँ पर? सिख था क्या? उस समय देह का धर्म छोड़ने का मतलब है कि पत्नी धर्म में उलझे हुए हैं, पति धर्म में उलझे हुए हैं, माँ बाप के धर्म में उलझे हुए हैं, बच्चों के धर्म में उलझे हुए हैं, इंसानियत के धर्म में उलझे हुए हैं, सारा धर्म त्याग कर दे। मैं आत्मा हूँ, ये धर्म याद करे। मेरा आत्मा का धर्म क्या है? शांत रहना। सुख स्वरूप, ज्ञान स्वरूप, पवित्र स्वरूप, ये हमारा है अपना धर्म। तो अभी आत्मिक स्थिति में टिकना ही आत्मा के धर्म में टिकना होता है। तो अपने को सारा धर्म छोड़कर अपने को आत्मा समझो। इस समय देवी देवता धर्म नहीं है, ये गलती नहीं करना है। अभी देवी देवता धर्म में जाने की तैयारी कर रहे हैं, अभी आत्मा के धर्म में टिकना है और सब एक आत्मा है। तो तु, तुम पवित्र आए थे, चौरासी जन्म लेते रहते, तुम्हारी आत्मा पतित बन गई है। अब पावन बनने के लिए श्रीमत पर चलो। तब बाप गारंटी करते कि तुम्हारे पाप जरूर कट जाएँगे। ये बाप गारंटी करता, तुम चलते रहो। अच्छा, चलते रहेंगे तो घर पहुँचेंगे कि नहीं? अब रुक जाएँगे बीच बीच में तो कितना देर कर देंगे? कोई लड़ाई कर रहा, रुक गए, थोड़ा सा देख लेते क्या होता है। लड़ाई वहाँ चावल चढ़ा कर आए घर में और रुक गए, क्या हो जाएगा? चावल जलेगा कि नहीं? हाँ, उसके बाद कहीं बहुत सुंदर मेला लगा रहे, थोड़ा मेला घूम लेते हैं, तब तक आपके घर में कोई और आ गया, घर ताला लगाए नहीं है, चले गए। तो बाबा कहता है कि पहले अपने आप को चलाते रहो, और चलते चलते क्या है कि अपने घर तो हम पहुंचेंगे ही, तो तुम्हारे पाप कट जाएँगे, तुम्हारी आत्मा कंचन बन जाएगी। फिर वहाँ देह भी कंचन मिलेगा। यहाँ देह कंचन नहीं है, याद रखें, कभी भी शरीर छूट सकता है क्योंकि एकदम पुराना शरीर है। इसलिए बाबा कहता है कि हर सेकंड सफल करो, कभी भी देह खत्म हो सकता है, पुरानी जूती है ना। तो जो स्कूल का होगा वह तुम्हारी बात सुनकर सोच में पड़ जाएगा, कहेगा तुम्हारी बात तो ठीक है। बोलता है लोग कि आपकी बात तो सब चीज सही है, सौ परसेंट सही है। पावन बनना है तो किसी को दुख नहीं देना है, कुछ भी हो जाए। बोलते हैं ना, धरत छो धरत छोड़िए, धर्म ना छोड़िए।
धरत धरत पड़िए धर्म न छोड़िए।
हाँ, तो बाबा कहता है कि हम शरीर छोड़ दें, लेकिन बाबा का दिया जो श्रीमत दिया उसको कभी नहीं छोड़ें, कभी नहीं छोड़ें। मनसा वाचा कर्मना, पवित्र तो जरूर बनना है। मनसा में तूफान आएँगे, इतना ज्यादा बोल रहा, चलो एक बात तो सुना ही देंगे इसको, आता है कि नहीं आता है ना। लेकिन यही नहीं, विक्रम में बैताल का कहानी चल रहा, वो बैताल है, हम विक्रमी हैं, है ना। लेकिन जब हम कुछ नहीं बोलेंगे ना तो ही बैताल को काबू कर सकते हैं।
विक्रम बैताल का कहानी ऐसा ही नहीं बना है। ऐसा ऐसा कहानी टॉपिक दे देता है ना कि हमको लगता है बोलना ज़रूरी है। एकदम चुप, हमको नहीं बोलना है। तो मज़ा देखिए तो मज़ा है। लेकिन हम लोग सोचे ना, नहीं, अभी नहीं समझाएँगे ना तो कभी नहीं समझेगा। ऐस, यही गलती कर दे। बैताल बोला, हो गया हो गया मेरा काम, अब जा रहे हैं हम। तुम्हारा फिर से आओ तुम मेहनत करने के लिए। तो बार बार हम मेहनत करते थक जाते हैं। तो तुम बेहद की बादशाही ले रहे हो तो इतना आसान तो नहीं होगा ना। बैताल भी कोई कम नहीं रहेगा, बहुत शक्तिशाली रहेगा। तुम भल सच बताओ वरना बताओ, परंतु बाप तो खुद कहते माया के बहुत विकल्प आएँगे। हम नहीं बताते हैं बाबा को, नहीं बाबा मेरे मन में कुछ भी नहीं चलता है। ऐसा हो सकता है, बहुत विकल्प आते हैं, बताएँ चाहे ना बताएँ, लेकिन हमारे मन में विकल्प तो ज़रूर आते हैं। करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, बोले या ना बोले, अभी लेकिन बोलना ज़रूरी है। ये सब क्या है? विकल्प है। हम एक सेकंड में अपने आप को रूलिंग करें, कंट्रोल करें, क्योंकि हम राजा हैं। अपनी कर्मेंद्रियों का, मन बुद्धि का नहीं चलाना है। मुझे कुछ सुनना ही नहीं है, सुनते हुए भी नहीं सुनना है। बाबा आपका कान आप सुन रहे हो, सुन, सुन के ख़त्म कर दो, है ना। लेकिन हमें गलत नहीं, कोई विकल्प नहीं। लेकिन बाबा जानते हैं कि माया के बहुत विकल्प आएँगे, ये कर दो, ये कर दो, विकल्प है ये, परंतु कर्मेंद्रिय से कभी विकर्म नहीं करना। आ रहा बोल दे, बोल दे, लेकिन मुख नहीं बोलना है तुमको। मन बोल रहा बोलो, अब बोलो, मुख नहीं बोलना है। चुप रह सकते हैं ना, रह सकते हैं ना। आज से एकदम चुप रहना, साइलेंस में आना शुरू कर दे। कुछ भी बोले उसका तो बोल दिया, उसका फिर से अच्छा से बात करना शुरू सबसे करके देखिए, सामने वाला थक जाएगा, <laughs> कुछ बोलेगा ही नहीं, <laughs> बोलते बोलते थक जाएगा।
कुछ बोलने के
तो कर्मेंद्रियों से कोई पाप नहीं करना। मेरा नेचर है कि सबके साथ अच्छा करना, ये दिखा दे। मेरा नेचर है हंस के ही बात करना। अभी तुम गुस्सा में हो ना, इसलिए मुंह हम चुप हैं, उसके बाद जब तुम ठीक हो जाओगे ना फिर हंसने लगेंगे। ये मेरा नेचर है। बच्चों का क्या होता है, तुरंत भर में लड़ा और तुरंत भर में चल जाता खेलने के लिए, हम वही छोटे बच्चे बन जाए। तो यह कॉन्ट्रास्ट की बातें अच्छी रीति लिखना चाहिए, अंतर दिखाना है ना, वो ऐसा कर रहा और हम कैसा कर रहे हैं, अंतर दिखाओ कि हम क्या बन रहे हैं। श्री कृष्ण पूरे चौरासी जन्म लेते हैं, तुम शिव पुनर्जन्म नहीं लेते और शिव पुनर्जन्म नहीं लेते। हम चौरासी जन्म लेते हैं और शिव बाबा पुनर्जन्म नहीं लेता है। तो वह सर्वगुण संपन्न देवता है और यह बाप है जो पुनर्जन्म रहित है। कृष्ण क्या है, चौरासी जन्म लेते हैं और बाबा कहता है कि वो सर्वगुण संपन्न देवता है, तुमने देखा है। पांडवों के चित्र कितने बड़े बड़े बनाते हैं, देखे हैं पांडवों का चित्र बहुत बड़ा बड़ा बनाते हैं।
छह फुट से ज़्यादा।
हाँ इसका मतलब है कि इतनी बड़ी विशाल बुद्धि वाले थे, कोई शरीर इतना बड़ा नहीं था, लेकिन स्थिति ऊपर थी, स्थिति बड़ी थी, बुद्धि बड़ी थी, उन्होंने फिर शरीर को बड़ा बना दिया। कितना बड़ा शरीर कर देते कि इतना बड़ा बड़ा है, देखेंगे ना विष्णुपथ में जाएँगे ना तो लगेगा कितना बड़ा बड़ा शरीर बना दिया है विष्णु जी का सबका, एकदम छोटे छोटे हम लोग नजर आएँगे उसमें भी। तो इसलिए बाबा कहते हैं इतना कोई विशाल नहीं है, बुद्धि विशाल हो जाता है हम लोगों का। तो तुम्हारी जैसे जैसी बुद्धि विशाल विशाल बुद्धि और कोई की हो ना सके, तुम्हारी ईश्वरीय बुद्धि अभी है। तो सारे बच्चों की तो स्थिति एक जैसा नहीं है, सब बच्चों का जो तैंतीस करोड़ बनेंगे सबका एक जैसा है, विशाल बुद्धि नहीं। भक्ति में कितने बड़े बड़े चित्र बनाकर पैसे बर्बाद करते हैं वो लोग, अभी पैसा ही ना बर्बाद हो रहा है। तो कितने वेद शास्त्र उपनिषद बनाए, कितना खर्चा किया। बाप कहते तुम कैसे पैसे गवाते आए हो, सोचो। बेहद का बाप अभी उलाहना दे रहे हैं, इतना हम तुमको पैसा दिए, क्या किया? ये सब फालतू वेद शास्त्र ये सब बना बना कर क्या किए, पैसे बर्बाद कर दिए। और आज ये लोग क्या बन गए, कलयुगी नरकवासी बन गए। कहाँ सतयुग आया? पोथी पर पढ़ पढ़ के पंपाल हो गए, लेकिन सतयुग नहीं आया। तो तुम फील करते हो बाबा ने बहुत पैसे दिए, सोने की चिड़िया कही गई इस दुनिया को, और भारत को, और भारत क्या हो गया, कौड़ी तुल्य हो गया। तो राजयोग सिखलाकर राजाओं का राजा बनाया था बाबा ने, राजयोग सिखलाकर वह जिस्मानी पढ़ाई पढ़कर बैरिस्टर आदि बना देते हैं, फिर उससे कमाई होती है। इसीलिए कहा जाता है नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम। कोई भी नॉलेज होता है तो उससे सोर्स ऑफ इनकम होता है, कमाई का जरिया होता है। ये भी कमाई का जरिया है। यह ईश्वरीय पढ़ाई भी सोर्स ऑफ इनकम है, जिससे बेहद की बादशाही मिल जाती है। बेहद का बादशाही अभी हम लोगों को लेना है। भागवत रामायण आदि में कोई नॉलेज है ही नहीं, एम ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं कुछ भी उसमें। देखिए रामायण महाभारत भी बहुत अच्छा है, जैसे राम त्याग तपस्या दिखाया ना, राम का अलग दिखाते हैं त्याग तपस्या, लक्ष्मण का त्याग तपस्या, सीता का, उर्मिला का, सबका त्याग तपस्या दिखाया गया है, लेकिन उसको तो कोई पकड़ा नहीं।
सबका त्याग है।
और बस राम राज्य चाहिए। अरे राम जैसा तो बनो, राम राज्य मतलब सब राम, राम राजा राम प्रजा, सब राम जैसा होना चाहिए। तो बाप जो नॉलेजफुल है वह तुम बच्चों को बैठकर समझाते हैं कि बच्चे तुम राम राज्य लाओ, वो तो राम मंदिर बना रहे हैं, तुम्हें राम राज्य लाना है, तो खुद को राम बना लो।
तो यह बिल्कुल नई पढ़ाई हो गई। वह भी कौन पढ़ाती है? भगवान पढ़ाते। कौन पढ़ा रहे हैं? डायरेक्ट ये भगवान पढ़ा रहे हैं। नई दुनिया का मालिक बनाने के लिए पढ़ाते हैं। इन लक्ष्मी नारायण ने यह पढ़ाई से ऊंचा पद पाया। कहाँ रजाई और कहाँ प्रजा, कोई की तकदीर खुल जाए तो बेड़ा पार। बाबा कहता अगर हमारी तकदीर खुल जाए ना तो हमारा हमारा बेड़ा पार। अगर हमारे द्वारा किसी की तकदीर खुल जाए तो ये भी बहुत अच्छा बात है। तो इसीलिए बाबा कहता है कि खोलो। स्टूडेंट समझ सकते हैं कि हम पढ़ते हैं, फिर पढ़ा भी सकते हैं या नहीं, पढ़ा सकते हैं या नहीं, ये चेक कर सकते हैं। पढ़ाई पर पूरा टेंशन रखना चाहिए। पत्थर बुद्धि होने के कारण कुछ समझते ही नहीं, बस जा रहे हैं, मुरली सुन रहे हैं, हाँ क्या है थोड़ा बहुत समझ लिए हो गया। लेकिन जब तक प्रैक्टिकल में धारण नहीं की अपने जीवन में, तब तक वो आगे बढ़ पाएगा? वो तो कोई ना कोई परिस्थिति में मूंझ जाएगा। तो बाबा कहता तुमको बनना है क्या? सोने की बुद्धि, सोने का बुद्धि बना लो। वह उन्हों की वो बनेगी जो सेवा में रहेंगे, जो सेवा करना चाहेंगे वो मनन चिंतन करेंगे अंदर में कि बाबा आज क्या समझा रहे हैं, कैसे कुछ नई युक्ति से समझाया जाए किसी को। देखिए वैरायटी खाना सबको पसंद आता है। तो मुरली भी क्या बाबा हाल का ही मुरली में ना बोला कि मुरली भी सबकी अलग अलग है, मुरली सबकी अलग है, कौन कैसा मनन चिंतन करता उसके अनुसार समझाएं तो आकर्षण होता है। तो बैज पर भी समझा सकते हो। बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लो। भारत स्वर्ग जैसा था, स्वर्ग था। कल की बात लगती है ना कि कल निकले आज यहाँ पहुंच गए, अब कल वहां चल जाएंगे, स्वर्ग में घुस जाएंगे। तो कहाँ पाँच हजार वर्ष की बात और कहाँ लाखों वर्ष कहते हैं, कितना फर्क हो गया ना। तुम समझाते हो तो भी नहीं समझते, जैसे कि बिल्कुल ही पत्थर बुद्धि बने हुए हैं अभी। आप पत्थर बुद्धि को तोड़ना पड़ेगा ना, तो तोड़ेगा कैसे? वो विघ्न क्या होता है, वो तोड़ने के लिए आता है लोगों को। अटके हुए हैं, बोला जा रहा है कि बच्चे तुम आत्मा हो, आत्मा अटके हुए हैं। नहीं मेरा बेटा है, मेरा बेटी है, मेरा पति है, मेरा पत्नी है, अटके हुए हैं। अगर समझ ले एक बार में ना कि मैं आत्मा हूँ, सब आत्मा है, तो कोई विघ्न ही ना, लेकिन होता नहीं है। तो यह बैज भी तुम्हारे लिए जैसे एक गीता है, इसमें सारी पढ़ाई आ जाती है। देखते हैं ना उसमें बैज में एक तरफ क्या दिखाते हैं कि शिव बाबा ऊपर में, नीचे में ब्रह्मा विष्णु शंकर, आप उधर साइड लक्ष्मी नारायण यानी लक्ष्य। तो मनुष्य को तो भक्ति मार्ग की गीता ही याद रहती है। अभी तुम जो बाप द्वारा गीता सुनते हो उससे तुमको 21 जन्मों के लिए सदगति मिल जाती है, सदगति पाते हो। शुरू शुरू में तुमने ही गीता पढ़ी है, पूजा भी तुमने ही शुरू की है। क्लियर है ना कि पूजा भी हम शुरू करते हैं, गीता भी हम पहले करते हैं, पढ़ते हैं। अब पुरुषार्थ करो, गरीबों को भक्ति मार्ग की जंजीरों से छुड़ाना है, ये निश्चय पक्का करो। बाबा कहता ना, ये मन, ये लक्ष्य ले लो कि तुमको गरीबों को निकालना है। गरीब है, दुखी है, अशांत है, बीमार है, उन सबको हमें गले लगाना है। वो क्या देंगे नहीं देंगे ये सब हम लोगों को नहीं सोचना है। तो कोई ना कोई को समझाते रहो, उनमें एक दो निकलेंगे जरूर।
तो अगर पाँच छह इकट्ठे आते हैं तो कोशिश करो अलग अलग फॉर्म भराए अलग अलग समझाना चाहिए। कोई क्या बोलेगा, कोई क्या बोलेगा, मूंझ जाते हैं, इसलिए अलग अलग करना है। नहीं तो उन्होंने एक भी ऐसा होगा तो औरों को खराब कर देगा, एक सड़ा हुआ फल दूसरे को भी सड़ा देगा। तो इसीलिए हमें क्या देखना है कि कौन बच्चा कितना अच्छी रीति से सुन रहा है, उसके अनुसार उसे ज्ञान देना है। फॉर्म तो जरूर अलग भराओ, एक दो को देखें, देख भी, देखे भी नहीं तो वह समझ सकेंगी। यह सब युक्तियां चाहिए, तुम ओह, तब तुम सक्सेसफुल होते चले जाओगे, सफलता मूर्त बनते जाओगे। बाप भी व्यापारी जो होशियार होंगे वह अच्छा व्यापार करेंगे। बाप कितना फायदे में हमें ले जाते हैं। झुंड इकट्ठा आए तो बोलो फॉर्म अलग अलग भरना है। अगर सब रिलीजियस माइंड हो तो इकट्ठा बिठा कर भी पूछना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, अगर सारे अच्छे बच्चे हैं तो। गीता पढ़ी है ना, गीता पढ़ी है, पूछना चाहिए आपने गीता पढ़ी है, गीता में क्या लिखा हुआ है। गीता में बहुत सारा वाक्य उठा सकते हैं समझाने के लिए, जैसे कि उसमें भी लिखा हुआ है कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार मनुष्यों का मेन शत्रु है। उसके बाद लिखा हुआ है कि पूजा पाठ जब तब से मैं नहीं मिलता हूँ, मैं साधारण तन में आता हूँ, ये सब बहुत जन्मों के अंत के जन्म के भी अंत में मैं आता हूँ, ये सब कुछ उसमें लिखा हुआ है। तो देवताओं को मानते हो, पूछना है देवी देवताओं को किस रीति से मानते हो, केवल पूजा करने के हिसाब से कि उनके वो हमारे कौन हैं, पूर्वज हैं, तो उनके जैसा बनना चाहिए ना। तो बाबा ने कहा भक्तों को ही सुनाना है, हमारे भक्त देवताओं के भक्त वह जल्दी समझेंगे। हमारे भक्त माता शिव बाबा के भक्त और देवी देवताओं के भक्त। पत्थर को पारस बुद्धि बनाना कोई मासी का घर नहीं, इतना जल्दी नहीं है कि आप ज्ञान सुनाए वो आ जाएगा, बहुत मेहनत करना पड़ता उसके पीछे, उसको हर तरह से ज्ञान योग धारणा सिखाना पड़ता है। तो देह अभिमान कड़े से कड़ी बहुत गंदी बीमारी हो गई है ना, जब तक देह अभिमान नहीं टूटा तब तक सुधरना तो बड़ा मुश्किल है। इसमें पूरा नारायणी नशा चाहिए, खुद का नशा चाहिए कि हमको बहुत अच्छा करना है, बहुत अच्छा करना है, बस ये नशा चाहिए। देखिए अगर निंदा होता है तो निंदा में समझना है कि मेरे अंदर क्या बुराई है जो निंदा हो रहा है। अपनी कमी कमजोरियों पे ध्यान दे। जब बड़ाई हो तो तुरंत याद करना कि बाबा बनाने वाला है, बाबा ये आपकी बड़ाई हो रही है, मेरी नहीं हो रही है। तो हम अशरीरी आए थे, अशरीरी बनकर जाना, यहाँ क्या रखा है? बाप ने कहा सिर्फ मुझे याद करो। इसमें मेहनत लगती है, बड़ी मंजिल है। चलन से मालूम पड़ता है ये अच्छे मददगार बनेंगे कल्प पहले मिसल। चलन से मालूम पड़ जाता है कि कौन अच्छा मददगार है। अच्छा, मीठे मीठे सीखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
धारणा के लिए आज मुख्य सार है, मनसा वाचा कर्मना, पवित्र ज़रूर रहना है। मन से भी किसी को कुछ गलत नहीं बोलना है, मेरा विक्रम बन जाएगा। इसलिए ध्यान रखना, बोल केवल वरदानी बोलो और कर्म में केवल सेवा समाया हो, तभी कहेंगे संपूर्ण पवित्र। कर्मेंद्रियों से कोई विक्रम ना हो, इसकी संभाल करनी है। बहुत संभालना अपने आप को। डेली अगर ज्ञान सुनते रह जाएँगे, क्योंकि जितना ज़्यादा बीमारी तो बोलते हैं दो बार दवाई पिलाओ, तीन बार दवाई पिलाओ, तो यहाँ पर भी तीन बार चार बार पिलाया जा रहा ना, अमृत वेले पिलाया जाता है दवाई, फिर अभी मुरली क्लास में पिलाया जा रहा, फिर शाम का मुरली क्लास में पिलाया जाता है, फिर मुरली चिंतन में पिलाया जाता है। तो पीते पीते क्या है, सुधरेंगे कि नहीं? जिसको चार बार दवाई मिले तो सुधरेंगे ही सुधरेंगे। तो आत्मा को कंचन बनाने के लिए याद में ज़रूर रहना। उसके बाद जितना बीच बीच में टाइम मिला, कर्म योगी बन जाए, बाबा को याद करें। देह अभिमान की कड़ी बीमारी से छूटने के लिए नारायणी नशा चाहिए कि हम बनने वाले हैं, नारायण, ये नशा चाहिए। अभ्यास करो, हम अशरीरी आए थे, अब अशरीरी बनकर ही वापस जाना है, कुछ लेकर नहीं जाना है जिसमें हम फंसे हुए हैं। वरदान है योग करने और कराने की योग्यता के साथ साथ प्रयोगी आत्मा बनो। योग करना और कराना तो ठीक है, लेकिन योग के प्रयोग से सब कुछ ठीक करने का देखो। अभी देखिए कि बड़ी बड़ी बीमारियाँ के लिए लोग बच्चे बोल रहे हैं ना कि पानी से ठीक कर ले रहे हैं, अपने आप ठीक हो जा रहा है, तो योग का प्रयोग ही है ना। और बहुत बच्चे जिसके पास आधार है, पैसा है, तो वो पैसों के पीछे भागते हैं कि नहीं पैसा है तो चलो डॉक्टर से दिखा ले, विश्वास नहीं है। और आपकी बात हमारी बात मानकर वो बैठ भी गए, अंदर में बुद्धि चलता रहा कुछ गलत ना हो जाए, मान तो लिए उनका बात, लेकिन कुछ तो ये तो गलत है ना। ये आपके अंदर विश्वास चाहिए तभी आपका सिद्ध होगा। आप विश्वास कर रहे किसी और पर तो पचास परसेंट लाभ, पचास परसेंट हानि देखना पड़ेगा। तो बाप दादा ने देखा बच्चे योग करने और कराने में बड़े होशियार हो गए हैं। <laughs> बाबा हम लोगों को बोल रहा है कि करने कराने में होशियार हो गए हैं। तो जैसे योग करने कराने में योग्य हो, ऐसे प्रयोग करने में योग्य बनो और बनाओ, तब कहेंगे अच्छा। इसमें अच्छा नहीं है कि आप योग बहुत अच्छा कराते हैं, योग का प्रयोग करवाएँ। बड़ी से बड़ी बीमारी में भी योग का प्रयोग, बड़े से बड़े विघ्न में योग का प्रयोग, तब उसमें सफलता मिले तब कहेंगे कि हाँ योग का प्रयोग कर रहे हैं। तो अभी प्रयोगी जीवन की आवश्यकता है। योगी बाबा कहता है ना कि केवल योग कराने और करने की जरूरत नहीं, बाबा कहता है योग का प्रयोग करो। सबसे पहले चेक करो कि अपने संस्कार परिवर्तन कहाँ तक प्रयोगी बने हो। अपने संस्कार को परिवर्तन, आज एक बहन बोल रही थी कि किसी का नेचर और सिग्नेचर बदलता है, बदला ना। अभी हम पहले लिखते थे, कुछ भी नाम लिखते थे हम, इसकी बहू है, इसकी बेटी है, इसकी पत्नी है, और आप क्या लिख रहे हैं, बी के ब्रह्मा कुमारी, सिग्नेचर बदल गया ना। फिर नेचर भी बदल गया। पहले बोलते थे मेरा ये नेचर है, गुस्सा करने का आ ही जाता है, अब बोलते नहीं मैं तो शांत स्वरूप हूँ, बदल गया ना।
तो बा, बाबा कहता देखो अपना संस्कार देखो कितना बदली हुआ है। क्योंकि श्रेष्ठ संस्कार ही श्रेष्ठ संसार की रचना की नींव होती है। अगर अच्छा संसार देखना चाहते तो अपना संस्कार बदलते चले जाए। अगर नींव मज़बूत है तो अन्य सभी बातें स्वतः ही मज़बूत होती चली जाएँगी। आप अगर मज़बूत हैं तो आपके द्वारा पूरे घर का वाइब्रेशन चेंज हो जाएगा। स्लोगन अनुभवी आत्माएँ कभी वायुमंडल व संग के रंग में नहीं आ सकती। अगर अनुभव हो चुका है बा, बाबा का और योग का तो वो कोई भी आत्मा चाहे वरिष्ठ ही क्यों ना हो अगर कुछ गलत करती तो हम उसके प्रभाव में आएँगे? नहीं आएँगे? तुरंत निर्णय देगा नहीं यहाँ गलत है कोई बात नहीं किनारा करो इसमें भी कल्याण होगा। ये हमारा परखने का है बाबा को माया परख रही है इनके द्वारा भी कि कहीं हम गलत विकल्प तो नहीं कर लेते हैं। तो अनुभवी आत्माएँ कभी भी वायुमंडल के रंग में नहीं रंगती है, ना ही संग के रंग में रंगती है, दोनों चीज़ है। अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता की स्थिति अनुभव करो, सदा खुशी के झूलने, झूले में झूलने वाले, सभी के विघ्न हर्ता बनो, सभी की मुश्किलों को सहज करने वाले बनो, तब बन, तब बनोगे जब संकल्पों में दृढ़ता रहेगी। नहीं, ठीक होना ही है आपका। क्यों ठीक होना है? क्योंकि आप क्षमा याचना कर रहे हैं, क्योंकि आप दुआ दे रहे हैं, क्योंकि आप सबको माफ कर रहे हैं, क्योंकि आप बाबा को याद कर रहे हैं। ठीक कैसे नहीं होगा? सो बताइए, जब सारा उपाय ही कर ले रहे हैं तो ठीक कैसे नहीं होगा? तो ये संकल्पों में दृढ़ता चाहिए। होगा कि नहीं होगा बता तो दिए हैं, लेकिन होगा तो ये तो मेरे अंदर कमजोरी है। होना ही है जब सारा उपाय कर रहे हैं, वो भी पावरफुल उपाय कर रहे हैं ना। तो बाबा कहता है स्थिति में लाइट होगा, डबल लाइट होगा, तभी संकल्पों में दृढ़ता होगी। मेरा कुछ नहीं, सब कुछ बाप का कार्य है। वो अंगद जब पैर रखे थे तो बाद में सारे लोग पूछे उनसे कि अगर हिल जाता तो, तो अंगद क्या जवाब दिए? मेरा काम था बोलना, और उसके बाद उसको दृढ़ पैर को जमाए रखना राम का काम था। राम को जिम्मेवारी था कि मेरा पैर हिलना ना दिया जाए। तो इसलिए हम लोग भी कर ले संकल्प कि आपका सब ठीक हो जाएगा, बाकी बाप पर जिम्मेवारी छोड़ देना। बाबा आप तुम समझो, अगर नहीं होता है तो तुम्हारे बच्चे झूठे नहीं, आप झूठे कहलाओगे। तो जब बोझ अपने ऊपर रखते हो ना, तब सब प्रकार के विघ्न आते हैं। हम अपने ऊपर भी बोझ रख लेते, बोल तो दिए हैं ठीक होगा कि नहीं, अरे बोल तो दिया, अच्छा बोले ना, खराब तो नहीं बोले। तो जब अच्छा बोले तो उसका जिम्मेवार कौन हो गया? बाबा हो गया जिम्मेवार, तू करेगा पूरा। तो बाबा कहता जब बोझ रखते हो कि हम बोल दिए ठीक होगा कि नहीं, तब फिर आप हार जाओगे। तो इसीलिए मेरा नहीं तो निर्विघ्न बन जाओगे। निर्विघ्न का मतलब क्या हुआ, याद है? निर्विघ्न का मतलब क्या होता है?
हम विघ्नों से जीत कर आए।
कोई कोई बोलते हैं ना कि विघ्न आए ही ना, लेकिन वास्तव में विघ्न, निर्विघ्न का मतलब होता है विघ्न आए और हम विजयी बन जाएं, उसको कहा जाता है निर्विघ्न। सभी एकाग्र हो जाएंगे, चारों तरफ से बुद्धि योग हटाकर मैं आत्मा बाप समान बनती जा रही हूँ। मेरे हर संकल्प में दृढ़ता की शक्ति है। निश्चय बुद्धि हूँ मैं। मुझे नशा है, नारायणी नशा है। मुझे भी नारायण बनना है। सतयुग में हर बालक कृष्ण कन्हैया और राधा सी हर बाला होगी। मुझे अभी अभी बनना है नारायण। बाबा भी मुस्कुराते हुए वरदान दे रहे हैं, हाँ बच्चे, तुम 108 में आने वाली विशेष आत्मा हो। तुम सदा विजयी हो, सदा सफलता मूर्त हो। शुक्रिया मीठे बाबा, शुक्रिया। ओम शांति बाबा, ओम शांति, ओम शांति बाबा।